नमस्कार दोस्तों, मैं पवन अपने चैनल Techy Pawan में आपका स्वागत करता हूं। कृपया मेरे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब करें। आज हम बात कर रहे हैं उस समस्या की जो हर फ़ोन ख़रीदने वाले को फेस करनी पड़ती है, चाहे वो नया फ़ोन ख़रीदे या सेकंड हैंड फ़ोन ख़रीदे। सेकंड हैंड फ़ोन ख़रीदने वाले को ज़्यादा ये प्रॉब्लम होती है। अब ये प्रॉब्लम कौन सी है? ये प्रॉब्लम है हार्डवेयर के ठीक होने की या नहीं होने की। जब भी हम कोई फ़ोन लेते हैं तो हमारे मन में संदेह होता है, ये टेंशन होती है कि इस फ़ोन को जो हमने नया ख़रीदा है या पुराना ख़रीदा है तो इसके सारे हार्डवेयर फंक्शन, सारे सेंसर सही काम कर रहे हैं नहीं कर रहे। इसलिए हम कोशिश भी करते हैं दुकान पे खड़े खड़े हम इसको चेक भी करने की कोशिश करते हैं, लेकिन हम बस केवल ज़्यादा से ज़्यादा हम साउंड देख लेते हैं हल्का सा और डिस्प्ले देख लें कि साफ दिख रहा है। इसके अलावा हमको कुछ आता भी नहीं है इसमें कि हम कैसे चेक करें। ये समस्या और भी ज़्यादा गंभीर हो जाती है जब सेकंड हैंड फ़ोन हो, किसी से लिया हो और पता ही नहीं हो कि इसकी बैटरी की हालत क्या है, इसके हार्डवेयर जितने भी इसमें टूल्स हैं, जितने भी इसके फंक्शंस हैं वो सब काम कर रहे हैं नहीं कर रहे, तो ये समस्या बढ़ जाती है। नए फ़ोन में थोड़ी ये समस्या कम होती है क्योंकि हमें डर नहीं रहता कि ख़राब होगा तो हम सर्विस सेंटर से इसकी रिपेयरिंग करवा लेंगे। लेकिन फिर भी हमें नया फ़ोन लें या कोई सेकंड हैंड फ़ोन, एक बार इस समस्या से हमको हट जाना चाहिए और इसका समाधान हैंड टू हैंड खोज लेना चाहिए ताकि हमारे मन में जितना भी डाउट हो वो दूर हो जाए। तो उसी के लिए मैं लाया हूँ एक एप्लीकेशन। आपको सिंपली जाना है, कोई भी नया फ़ोन ले या सेकेंड हैंड फ़ोन, आप जीमेल से अपना लॉगिन करें अकाउंट बना के और तुरंत प्ले स्टोर पे जाएं और एक एप्लीकेशन है फ़ोन प्लस, ये आ गई फ़ोन डॉक्टर प्लस नाम से। इस एप्लीकेशन का नाम क्या है? फ़ोन डॉक्टर प्लस। ये इसका लोगो है, ये लोगो ज़रूर चेक कर लीजिएगा। इसको इंस्टॉल करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली इसको देखिए मैं बताता हूँ, इंस्टॉल करके भी बता देता हूँ आपको। आप इसको इंस्टॉल कर लें सिंपली ऐसे करके, या आपके पास मान लीजिए आपने इसको स्टोर कर रखा हो, मैंने इसको स्टोर कर रखा है तो मैं यहाँ से भी इंस्टॉल कर सकता हूँ अपने पास से। ये इंस्टॉल हो जाएगी ऐसे। आप इसको गूगल प्ले स्टोर से भी इंस्टॉल कर सकते हैं डायरेक्ट। अब बस इंस्टॉल करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली ये एप्लीकेशन खोलनी है। कहाँ मिलेगी एप्लीकेशन? या तो बाहर स्क्रीन पे मिल जाएगी, या आप इसको ढूंढें यहाँ पे फ़ोन के नाम से मिल जाएगी। ये रही फ़ोन डॉक्टर प्लस, ये हमने खोज लिया एप्लीकेशन। अब ये एप्लीकेशन ऑन होगी। अब आप देखिए, अब ऊपर छः आइकन दिख रहे हैं। पहले आइकन आईएमटी का कोई मतलब नहीं है, इसका इसका मतलब कुछ नहीं है। दूसरे आइकन में आपको ये सारी चीज़ें दिख जाएंगी। अभी ये सब ब्लैंक दिखेंगी आपको लगभग। क्यों? क्योंकि हमने अभी इसका फ़ोन का हार्डवेयर चेक नहीं किया है, ये हार्डवेयर के बारे में बताता है। तो इस फंक्शन के ऊपर बाद में आएंगे। तो हम तीसरे फंक्शन पे चलते हैं। सबसे पहले हम चेक कर रहे हैं the software provides a service for users to check if the parts in the smartphone is original. इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे स्टार्ट बटन पे, हमको ये पता चल जाएगा कि हमारे इस फ़ोन में जितना सिस्टम है, बैटरी है, मदरबोर्ड है, हार्ड डिस्क है, टच स्क्रीन है, ये सब कंपनी के द्वारा दिए गए ओरिजिनल ही है या किसी ने डुप्लीकेट पार्ट तो नहीं लगा दिए इसमें।
ये देखिए स्टार्ट बटन पे क्लिक किया मैंने, ये देखिए hundred percent very good, all of the parts are original. अर्थात मेरे इस फ़ोन में जितने भी पार्ट्स हैं वो सब क्या है, ओरिजिनल है। आप देखिए जितने भी सेंसर हैं ये सब क्या है, ओरिजिनल है। किसी ने मेरे इस फ़ोन के साथ छेड़छाड़ नहीं की है, किसी ने इसको खोलकर कुछ भी इसमें दूसरा पार्ट नहीं डाला है। तो मेरा पहला ये हो गया काम। फिर अब आते हैं हमारे, ये हम सब चेक करने वाले हैं कि हमारे इस फ़ोन के हार्डवेयर और उनके फंक्शंस काम कर रहे हैं क्या। पहले आउटर हार्डवेयर देखते हैं। आउटर हार्डवेयर में कौन कौन सी चीज़ें आ रही है, multi touch, touch screen, display check, earphone, speaker, ये सब आ रहे हैं। तो पहले हम देख लेते हैं multi multi touch. Multi touch पे क्लिक किया तो जितने डॉट्स हैं उतनी उंगलियां उसके ऊपर रखनी है एक साथ। ये देखिए मैंने इस पर रखा, अब चार उंगलियां रखनी है। तो चार उंगलियां रखने के लिए आप दो दो उंगली दो हाथ की भी रख सकते हैं, कैसे भी रख सकते हैं। ये हो गया, ये राइट का चिन्ह आ गया मल्टी टच पे। इसका मतलब मेरा मल्टी टच इस फ़ोन का काम कर रहा है। मल्टी टच क्या होता है, एक से ज़्यादा उंगली रखना मल्टी टच में आता है। फिर अब टच स्क्रीन, टच स्क्रीन काम कर रही है कि मेरी पूरी स्क्रीन पे मेरा टच काम कर रहा है क्या, इसके लिए आपको ये सारे सर्कल मिटाने होंगे, जितने भी दिख रहे हैं ना, इन सबको स्क्वायर्स को मिटाना होगा आपको। ये मैंने मिटा दिए ऐसे करके, इसका मतलब पूरी स्क्रीन पे मेरा टच काम कर रहा है। ये टच स्क्रीन पे राइट का चिन्ह आ गया। अब डिस्प्ले चेक, डिस्प्ले चेक में क्या होगा, first you will see a black screen with three small white dots. पहले ब्लैक स्क्रीन आएगी जिस पे तीन वाइट डॉट्स होंगे, बहुत बारीक होंगे, वो आपको बहुत बारीकी से देखने होंगे, आपकी आंखें तेज होनी चाहिए तभी दिखाई देंगे वो। फिर आएगी वाइट स्क्रीन पे ब्लैक डॉट्स, देखते हैं, चेक करते हैं। ये मेरी ब्लैक स्क्रीन आ गई। अब इस पे वाइट डॉट्स मेरे को चेक करना है, तो कहाँ है, वन टू थ्री, ये मैंने चेक कर दिए। अगर सही होगा तो ये रेड राइट बता देगा इसको, सही है। अब ये मेरी वाइट स्क्रीन आ गई, इस पर ब्लैक डॉट्स ढूंढो, वन टू और तीसरा कहाँ है, तीसरा ये रहा, मिल गया। ये देखो मैंने चेक कर लिया, इसका मतलब है ये मेरा सही है। अब मेरा राइट का चिन्ह आ जाएगा इस पर, देखिए ये आ गया, डिस्प्ले चेक मेरा सही आ गया। अब ईयरफोन के चेक में इंसर्ट ईयरफोन्स, तो मैं ईयरफोन को इंसर्ट करूँगा।
अब इस पर क्लिक करूँगा, अलाउ करूँगा इसको। अब यहाँ एक प्रॉब्लम आएगी, क्या कि मेरा क्योंकि ये स्क्रीन रिकॉर्डर चल रहा है, इस वजह से ये मेरे इसको राइट का चिन्ह नहीं दे रहा। बाकी आवाज़ सुन रहे होंगे आप, फ्रिक्वेंसीज में चेक कीजिए, लो मीडियम हाई, ये तो ये इस कारण से मेरा चेकिंग कर रहा है। आप जैसे गलती से दबाएंगे ये चेक करेगा, ठीक है। तो इस कारण से ये मेरा ये इशारा करेगा, ये मना कर दिया कि ईयरफोन एंड माइक आपका चेक नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि मेरे ऑलरेडी रिकॉर्डिंग चालू है। ऐसे ही स्पीकर और माइक।
भी मेरा चेक रिमूव ईयरफोन
और अब चेक करता हूँ, ये आवाज़ आ रही है, ये चेक तो कर रहा है, लेकिन चूंकि मेरा A to Z screen recorder चल रहा है जिसकी वजह से ये मेरे को राइट का क्लिक नहीं देगा। बाकी इसने चेक कर लिया अंदर से, लेकिन ये मना कर देगा कि अभी आपका काम पूरा नहीं हुआ। तो देखिए ये गलत का निशान आ गया कि अभी आपकी ये चीज़ चेक नहीं हुई है। अब हम आते हैं हेडफोन जैक पे। ये बोल रहा है पहले इंसर्ट हेडफोन और फिर रिमूव हेडफोन, तो इस पर क्लिक करते हैं, देखा, और ये इंसर्ट किया मैंने तो ये इंसर्ट
आ जाएगा राइट और आप रिमूव करो।
ये हो गया। तो इसका मतलब हमारा हेडफोन जैक सही काम कर रहा है। अब देखते हैं कैमरा कैसा काम कर रहा है। कैमरे के लिए देखिए, पहले फर्स्ट कैमरा चेक करेगा ये सेल्फी कैमरा, ये चेक किया, और अब करेगा ये चेक पीछे वाला कैमरा, ये किया चेक इसने पीछे वाला कैमरा। दोनों कैमरे चेक हो गए मेरे, तो ये राइट का चिन्ह आ गया। अब हम फ्लैश चेक करेंगे कि फ्लैश कैसा है इसका, फ्लैश लाइट। अब ये फ्लैश देगा दो बार, ये एक बार चेक हो गया फ्लैश लाइट मेरी, और अब दूसरी बार और ये चेक हो गया, ये राइट का चिन्ह आ गया कि मेरी फ्लैश लाइट सही काम कर रही है। अब होम बटन मेरा कैसा काम कर रहा है इसका, तो होम बटन पे मैं जैसे क्लिक करूँगा मेरी एप्लीकेशन बाहर आ जाएगी। देखिए ये आ गई बाहर, तो आपको वापस से यहाँ से ऐसे वापस से चल जाना है। ये डिटेक्ट हो गई मेरी होम बटन, ठीक है, ये मेरा चेक आ गया होम बटन का जैक मेरा सही काम कर रहा है। फिर है वॉल्यूम कंट्रोल। वॉल्यूम कंट्रोल में दो बार आप ऊपर का बटन दबाएं वॉल्यूम बढ़ाने का, और फिर दो बार नीचे का बटन दबाएं वॉल्यूम कम करने का, तो ये आपका वॉल्यूम का चेक हो गया। ये देखिए राइट का चिन्ह आ गया। अब स्लीप और वेक बटन दबाते हैं, तो स्लीप और वेक बटन के लिए क्या कि आपको ये पावर बटन दबाना पड़ेगा अपने मोबाइल का, जिससे आप स्विच ऑफ करते हैं, और फिर उस ऑन कर लीजिए, तो ये डिटेक्ट कर लेगा कि सही काम कर रहा है या नहीं काम कर रहा। ये देखिए मेरा sleep button, wake button, power button काम कर रहा है, जिससे हम स्विच ऑफ करते हैं मोबाइल। आपको स्विच ऑफ नहीं करना है, ये ध्यान रखना। फिर है रिसीवर एंड माइक कैसा काम कर रहा है मेरा, मैं फ्रिक्वेंसी इसकी चेक करता हूँ, ये फ्रिक्वेंसी चेक कर रहा है, ये देखिए आवाज़ बढ़ती जा रही है, ये सौ परसेंट चेक हो चुकी है, लेकिन चूंकि मेरा स्क्रीन रिकॉर्डर चेक चल रहा है इस वजह से इसको राइट का क्लिक नहीं देगा, इसलिए ये प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। फिर उसके बाद ये तो आउटर हार्डवेयर चेक हो गए। अब सेंसर्स चेक करते हैं सारे। पहले पहले एक्सेलेरोमीटर चेक करते हैं। एक्सेलेरोमीटर क्या करता है, इन सारे जितने बिंदु है ना उसको इस नीले डॉट से आप टकराइए, ये नीले डॉट को गिराइए इसके ऊपर, हाँ बिंदु के ऊपर ऐसे घुमा घुमा के फ़ोन को ये गिरा दीजिए। ये जैसे ही आप सारे बिंदुओं को तोड़ देंगे ये एक्सेलेरोमीटर आपका पता चल जाएगा आपका सही काम कर रहा है। अब जायरोस्कोप के लिए ऐसे ऐसे हिलाइए फ़ोन को, सही चल रहा है आपका जायरोस्कोप, राइट का चिन्ह आ गया। अब प्रॉक्सिमिटी सेंसर के लिए आप क्या करेंगे, अपने फ़ोन की जो ऊपर की जो लाइट होती है जहाँ हम कॉल करते सुनते हैं वहाँ बटन होते हैं ना, उसके ऊपर हाथ रखिएगा तो आपको पता चल जाएगा। ये प्रॉक्सिमिटी सेंसर भी काम कर रहा है। कंपास कैसे काम कर रहा है, इसको पूरा 360 डिग्री घुमाओ फ़ोन को, धीरे धीरे करके, धीरे धीरे करके 360 डिग्री घुमाओ और ये ब्लू लाइन पूरी कर दो। ये ये आ गया मेरा कंपास, सही है। हॉरिजॉन्टल लेवल पे 360 डिग्री घुमाना है। अब लाइट सेंसर देखते हैं, लाइट सेंसर कैसा काम कर रहा है। तो आप इसको लाइट के सामने ले जाओ और ये पता चल जाएगा। तेज़ लाइट के सामने ले जाओ इसको, ये मेरा लाइट सेंसर काम कर रहा है। तेज़ लाइट के सामने ले जाते ही पता चल गया लाइट सेंसर काम कर रहा है। अब इनर हार्डवेयर देखते हैं, कॉल फंक्शंस कैसे काम कर रहे हैं। तो ये नेटवर्क ऑपरेटर ये सब चेक करेगा। ये देखिए मेरा नेटवर्क जियो फोर जी आ रहा है, ये नेटवर्क नेम आ रहा है मेरा, एक्सेस टेक्नोलॉजी आ रही है, सपोर्ट आ रहा है, ये ये मेरा नेटवर्क सही निकला है। अब, अब हम कॉल फंक्शन हो गया। अब स्टोरेज चेक करते हैं हम हमारा स्टोरेज देखते हैं कि स्टोरेज सही काम कर रहा है नहीं कर रहा है, हमारे मेमोरी कार्ड सही काम कर रहे हैं, फ़ोन मेमोरी सही काम कर रही है, फ़ोन मेमोरी में राइट हो रहा है नहीं हो रहा, रीड हो रहा है नहीं हो रहा, ऐसे चार उसमें मेमोरी कार्ड और फ़ोन मेमोरी दोनों को ये स्पीड चेक कर रहा है कि क्या राइटिंग स्पीड है और क्या रीडिंग स्पीड है, क्या सही काम कर रही है क्या वो। देखिए अभी थोड़ा टाइम लगता है इसको चेक करने में, क्योंकि ये कोई फाइल कॉपी करता है और पेस्ट करता है, उसके आधार पर ये पता करता है कि राइटिंग स्पीड कैसी है, फिर ऑटोमेटिकली डिलीट भी कर देता है। देखिए राइटिंग स्पीड कितनी निकली मेरी फ़ोन स्टोरेज की, इकहत्तर एम बी पर सेकेंड, और रीडिंग स्पीड देखिए एक सौ छियासठ एम बी की। तो ये मेरा चेक हो गया है स्टोरेज, ये सही काम कर रहा है। अब मेमोरी चेक करते हैं हम हमारी मेमोरी की कैपेसिटी, एक्सेस स्पीड देखिए, ये हमारी we are going to the test phone memory through the test listed. देखिए मेरी मेमोरी कैपेसिटी कितनी है, तीन पॉइंट सत्तर जी बी खाली है मेरे पास अभी फ़ोन मेमोरी। और एक्सेस स्पीड क्या है इसकी, देखिए बारह सौ नब्बे एम बी की स्पीड से ये मेरा क्विक स्कैन भी काम करता है इसमें। ये हो गया। अब स्पेसिफिकेशंस चेक करते हैं इसके, मेरे मॉडल नंबर ये सब क्या है इस फ़ोन के, ये सब आपको पता चल जाएगा। ये देखिए मेरा रिजोल्यूशन पता चल गया, एंड्रॉयड का वर्जन पता चल गया है, बूट टाइम मैंने कितनी देर पहले ऑन किया मोबाइल, ये सब इसमें पता चल जाता है। ये भी मेरा सही है। सीपीयू चेक करते हैं मेरे फ़ोन का कि सीपीयू कैसा है इसका, तो आप देखेंगे मेरे फ़ोन के सीपीयू मॉडल चेक हो गए हैं, कोर चेक हो गया है, फ्रिक्वेंसी, परफॉर्मेंस सब ये चेक हो रही है धीरे धीरे। ये देखो परफॉर्मेंस चेक हो रही है कि कैसा मेरा फ़ोन वर्क करता है, क्या इसकी स्पीड है, कैसा रहता है। थोड़ा टाइम लेता है परफॉर्मेंस चेक करने में। ये हो गया है मेरे परफॉर्मेंस के मुझे पच्चीस सौ इकतालीस नंबर मिले।
अब हम आते हैं वाइब्रेटर चेक पे। जैसे वाइब्रेटर पे चेक करेंगे ये वाइब्रेट करेगा फ़ोन। ये देखिए दो बार वाइब्रेट करेगा, ये तीसरी बार वाइब्रेट किया और इसने चेक कर लिया कि मेरा वाइब्रेशन सही चल रहा है। अब जीपीएस चेक करते हैं। जीपीएस चेक करने के लिए क्या करेगा ये कि ये जीपीएस को ऑन करेगा, ये अलाउ जीपीएस एक्सेस। अब आप देख सकते हैं कि लोकेशन सर्विस मैं ऑन कर दूंगा तो ये मेरे फ़ोन को चेक करने लग जाएगा। ये चेक किया इसने और ये बोल रहा है क्या आप सही जगह पे हैं, तो ये धीरे थोड़ी देर में मेरी लोकेशन बता देगा कि हाँ अब मेरे को ये, अगर मेरी ये लोकेशन सही है तो मुझे राइट पे क्लिक कर देना है, तो ये इसको सही मान लेगा कि आपका जीपीएस सही काम कर रहा है। अब सेलुलर नेटवर्क देखते हैं कि कैसा काम कर रहा है। देखिए चेक चिप, चिप मेरी सही है, पब्लिक आईपी नहीं मिला है मेरा, एरर पैकेट आया है, चेक एरर पैकेट, लेकिन ये बेसिक है, ये सही है मेरा नेटवर्क। अब वाईफाई फंक्शन चेक करते हैं। वाईफाई फंक्शन को चेक करने के लिए आपको दूसरा कोई मोबाइल लेना होगा जिस पे आपको हॉटस्पॉट ऑन करना होगा और तब जाके आपका ये चेक होगा। तो ये क्या होगा, please turn on the WiFi and turn off mobile data. तो मोबाइल डाटा तो आपका बंद कर दीजिए आपका, और आप वाईफाई को ऑन कर दीजिए और अब जाके इस बटन पे आप इसको क्लिक कीजिए। उन दोनों को ऑन कर दिया आपने और अब इस पर क्लिक कीजिए। अब ये चेक करेगा आपके। ये देखिए मेरा वाईफाई भी सब सही काम कर रहा है, मेरा आईपी एड्रेस सही चल रहा है। ये हो गया मेरा काम वाईफाई का। ऐसे ही मेरा ब्लूटूथ का चेक करना होगा। ये ब्लूटूथ पे क्लिक किया मैंने, ब्लूटूथ पे चेक क्लिक बटन दबाएंगे तो ये बोलेगा ब्लूटूथ ऑन करो, तो मैं परमिशन दे देता हूँ इसको ब्लूटूथ ऑन करने की। ये ब्लूटूथ ऑन हो गया, ये मेरी पूरा चेक कर लिया कि हाँ आपका ब्लूटूथ भी सही काम कर रहा है। ये मेरे सारे फंक्शंस चेक हो गए। ये देखिए सब पे राइट चिन्ह आ गए, केवल एक तो रिसीवर एंड माइक पे, ईयरफोन एंड माइक पे, स्पीकर एंड माइक पे नहीं आए। क्यों नहीं आए? क्योंकि मेरा स्क्रीन रिकॉर्डर चल रहा है, जिसकी वजह से मेरा माइक अभी कंटिन्यूसली यूज हो रहा है, इसलिए ये उसको चेक नहीं कर पाया। अब इस वापस से हम सेकंड स्क्रीन पे आते हैं, नंबर I am T के बाद बगल में दूसरा है ना आइकन, उस पे आते हैं हम। अब देखिए, अब इस पे देखिए आउटर हार्डवेयर पे अभी भी क्रॉस का निशान आ रहा है, जबकि और सब चीज़ें आ गई हैं, बैटरी भी आपकी पता चल गई है, सेलुलर नेटवर्क आ गया है, ठीक है। ये देखिए सब चीज़ें पता चल गई है, सीपीयू, मेमोरी, नेटवर्क, है ना, हर चीज़। लेकिन आउटर हार्डवेयर क्यों नहीं हुआ है अभी भी? क्योंकि मैंने बताया ना आपको कि आउटर हार्डवेयर करते वक्त हमारे ये तीन पॉइंट रह गए, receiver and mic, earphone and, अगर ये सही हो जाएंगे, जैसे आपके फ़ोन में तो सही हो जाएंगे, है ना, तो ये सब सही चलने लग जाएंगे। तो इस तरीके से हम इसको चेक कर सकते हैं। ये देखिए हमने सब चेक कर लिए।
इधर एक एक और आता है चौथे नंबर पे, पाँचवें नंबर का थ्रैश, ये आपको रनिंग ऐप्स बता देता है, इनकी थ्रैश है ये। लेकिन क्लीन थ्रैश अगर करना चाहेंगे तो ये मना कर देगा। क्यों? क्योंकि एंड्रॉयड वर्जन में ऐप कैचे को आप मैनुअली ही हटा सकते हैं, इससे नहीं हटा सकते। तो कैसे हटाएंगे? मान लीजिए मुझे अमेजन के कैचे हटाने हैं, कैश मेमोरी हटानी है, तो ये मुझे क्या करना पड़ेगा, इस पर इंफॉर्मेशन पे ध्यान दीजिए, इंफॉर्मेशन पे क्लिक करना है। अब इंफॉर्मेशन पे क्लिक करते ही यहाँ आ जाएंगे इस वाले पे सेक्शन में। अब ये क्लियर डाटा बटन मत दबाना, क्लियर डाटा डाटा बटन दबाओगे तो आपका जितना भी अमेजन का आपने डाटा डाला है, चाहे पासवर्ड हो, लॉगिन आईडी हो, वो सब साफ़ हो जाएगा। फिर दोबारा आपको लॉगिन करना पड़ेगा, ये हो जाएगी परेशानी। तो आप क्या करें, सिर्फ कैश मेमोरी हटाएं, ये सी ए सी एच ई, ये ये आपकी मेमोरी हटा दें। ऐसे एक एक एप्लीकेशन की आप हटा सकते हैं। कैश मेमोरी फालतू की मेमोरी होती है, उसे आप हटा सकते हैं। फिर है लास्ट हमारा बैटरी का, आप बैटरी ओवरहीट नोटिस कर सकते हैं। इस पर ऑन करेंगे तो ये ओवरहीट का नोटिस दे देगा आपको। ये अभी यहाँ पे आपको कुछ आइकन दिख रहे होंगे, ये बोल रहा है off to save. WiFi on करने से आपकी बैटरी ज़्यादा ड्रेन होती है, तो आप बोल रहा है आपको कि वाईफाई को बंद कीजिए। ये जैसे बंद किया, ये चिन्ह देखिए ऐसे हो गया। ये चारों फंक्शन मैंने बंद कर रखे हैं, ये सही चल रहा है। अब मेंटेनेंस पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए क्या बता रहा है, complete battery charge once every month. ये क्या कह रहा है, एक बार पूरी बैटरी को आप चार्ज कीजिए, पूरा ख़त्म करके फिर चार्ज कीजिए, इससे आपकी बैटरी हमेशा नई जैसी रहेगी। तो ये दोस्तों ये सारे फंक्शंस हैं, इसके द्वारा आप अपने फ़ोन का सारा हार्डवेयर, सारे सेंसर, सारे फंक्शंस चेक कर सकते हैं। नया फ़ोन हो या पुराना फ़ोन, ये काम ज़रूर करें, आपको कभी समस्या नहीं आएगी। बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.